Ujjain से पचहत्तर किलोमीटर दूर स्थित बडनगर तहसील के ग्राम भिडावद में आज फिर अनूठी आस्था देखने को मिली है। गांव में सुबह गाय का पूजन किया गया है। पूजन के बाद लोग जमीन पर लेटे और उनके ऊपर से गाय निकाली गई। मान्यता है कि ऐसा करने से मन्नतें पूरी होती हैं और जिन लोगों की मन्नत पूरी हो जाती है वो भी ऐसा करते हैं। परंपरा के पीछे लोगों का मानना है कि गाय में तैंतीस करोड़ देवी देवताओं का वास रहता है और गाय के पैरों के नीचे आने से देवताओं का आशीर्वाद मिलता है। दीपावली पर्व के दूसरे दिन होने वाले इस आयोजन में जो लोग शामिल होते हैं उन्हें वर्षों पुरानी परंपरा का निर्वाह करना होता है। परंपरा अनुसार लोग पाँच दिन तक उपवास करते हैं और दीपावली के एक दिन पहले गांव के माता मंदिर में रुककर रात गुजारते हैं और भजन कीर्तन करते हैं। दीपावली के दूसरे दिन पड़वा पर सुबह पूजन किया जाता है। उसके बाद ढोल बाजे के साथ गांव की परिक्रमा की जाती है। एक और गांव की सभी गायों को एकत्रित किया जाता है और दूसरी तरफ लोग जमीन पर लेटते हैं। फिर शुरू होती है जान जोखिम में डालने वाली अनूठी परंपरा, जहां लोगों को लेटाया जाता है और उन पर गायों को एक साथ छोड़ दिया जाता है। कुछ ही समय में सारी गायें इन्हें अपने पैरों से रौंदती हुई उन पर से गुजर जाती है। इसके बाद मन्नत करने वाले उठ खड़े होते हैं और ढोल की धुन पर नाचने लगते हैं। पूरे गांव में खुशी का माहौल रहता है। इस दृश्य को देखने के लिए आसपास के गांवों के लोग भी उत्साह के साथ आते हैं। ये परंपरा बहस का मुद्दा बनी रहती है। कुछ लोग उसे आस्था कहते हैं तो कुछ लोग अंधविश्वास, क्योंकि इस परंपरा में जान का खतरा बना रहता है। Ujjain से mradubhashi pradesh के लिए अमृत बेंडवाल की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। mradubhashi pradesh से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।
अच्छी है ना?
फिर खर्चा कर रही तू।
हर महीने पैसा भेजती तो है भाजपा, अब इस दिवाली नई चप्पल पहनो।
अरे वो पहले के लुटेरों के राज में उनकी माँ बहनों की जेबें भरती थी और अब ये सरकार हम गरीब बहनों की भरती है।
तो साफ साफ कहो ना अम्मा, फिर इस बार
भाजपा सरकार।
फिर इस बार भाजपा सरकार।